Hello friends, this is Akanksha Singh, welcomes you on YouTube channel WaytoJRF। कैसे हैं आप सब? आज है ये पार्ट फोर Mock Test Series का पार्ट, पार्ट फोर, जो ये UP TGT pgt की वैकेंसीज हैं homescience के लिए, उसका ये Mock Test Series नंबर फोर है। अभी तक आपने बाकी सीरीज़ नहीं देखी है तो उनको भी ज़रूर देखिएगा। Mock Test Series का एक Playlist है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप Playlist चेक कर लीजिएगा। I am pursuing my PhD from Vasantrao Naik Marathwada Agriculture University, Maharashtra, and I had qualified both NET and SRF. And साथ में ये कॉन्सेप्ट वाइज जो डिस्क्रिप्टिव वीडियोस हैं उसका भी एक ले-, अ, अलग से Playlist है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो कॉन्सेप्ट के लिए आप वो Playlist भी चेक जरूर करिएगा। Now start the video. Which one of the following is a natural antioxidant? कौन सा इसमें नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट है, मीन्स प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट है। Options are citric acid, acetic acid, ascorbic acid and sorbic acid. The correct answer is ascorbic acid. Ascorbic acid को विटामिन सी भी बोलते हैं, तो ये नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट है। Most widely used and controversial flavour enhancer is, जो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है उसके साथ कंट्रोवर्सीज भी है कि अगर एक्सेस में यूज हुआ तो ये कुछ ना कुछ हार्मफुल कॉज करेगा, कुछ हार्मफुल है हेल्थ के लिए, बट उसके बाद भी ये यूज़ किया जाता है। तो वो क्या है? ऑप्शंस हैं monosodium propionate, sodium propionate, sodium benzoate, monosodium glutamate. The correct answer is monosodium glutamate. इसको M S G, M S G भी बोलते हैं, मोडियम मोनोसोडियम ग्लूटामेट। ये भी चाइना का इन्वेंशन है, चाइना ने इसको भी चाइना ने ही दिया है। जो चाउमीन बनाने में एक वाइट कलर का सॉल्ट ऐड करते हैं जिससे थोड़ा सा बिटरनेस एंड थोड़ा सा अजीब खट्टा और बिटरनेस टेस्ट आता है, उसको बोलते हैं एम एस जी। ये भी एक टाइप का सॉल्ट है, बट बहुत सारे कंट्रीज़ में ये कंट्रोवर्सी है कि अगर एक्सेस अमाउंट में यूज़ होता है तो हेडेक होता है, स्वेटिंग होती है और इन्फ्लेमेशन होता है। तो बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको बैन करके रखा है कि एम एस जी यूज़ नहीं होगा। इसको चाइनीज़ रेस्टोरेंट सिंड्रोम भी बोलते हैं, क्योंकि अगर एक्सेस में यूज़ होगा तो ये हार्मफुल इफेक्ट कॉज करता है। तो so be aware of China. Next, the substance responsible for jelly making in fruit is. Fruits में जो फ्रूट्स के जो जेली बनाते हैं तो जेली बनाने में मेन सब्सटेंस क्या है जो जेली बनाने में हेल्प करता है? The options are protein, phytin, pectin and keratin. The correct answer is pectin. Pectin is the main ingredient जो जेली बनाने में हेल्प करता है। Keratin is the hair protein. Protein तो नॉर्मल प्रोटीन है जो कोगुलेट करती है, तो ये जेली लाइक सब्सटेंस नहीं बनाती है। Foods are spoiled by the action of, किसके एक्शन से या किसकी क्रिया से फूड जो है वो ख़राब हो जाते हैं?
Options are micro organism, enzymes, insects and all the above. The correct answer is micro organism. Micro organism जब फूड के साथ रिएक्शन करते हैं तो वो फूड को ख़राब कर देते हैं, बट ये एंजाइम्स और इंसेक्ट्स अगर फूड के साथ रिएक्शन करते हैं तो फूड, फूड को वो कंटामिनेट करते हैं, मीन्स फूड को स्पॉइल नहीं करते हैं, उनको कंटामिनेट करते हैं। The next question is continuous method of pasteurization has advantage over batch method as it is more. जो कंटिन्यूअस मेथड है पास्चराइजेशन का, एक मेथड है बैच मेथड, तो बैच मेथड के कंपेयर में कंटिन्यूअस मेथड ऑफ पास्चराइजेशन जो है वो क्यों अच्छा है? Options are time saving, energy saving, both of the above, none of the above. The correct answer is both of the above, क्योंकि जो कंटिन्यूअस मेथड है उसमें जो टेम्परेचर होता है वो 72 degree centigrade for 15 second, and जो बैच मेथड प्रोसेस होता है उसका टेम्परेचर होता है 69 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 30 मिनट्स। तो यहाँ पे टाइम भी बच रहा है, एनर्जी भी बच रही है, इसलिए both of the above. The agent responsible for flavour are, जो एजेंट्स फ्लेवर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं that are esters, aldehydes, ketones, all of the above. तो all of the above is the correct answer. Ester, aldehyde, ketone सभी फ्लेवर इन्हेंसर का काम करते हैं क्योंकि इनमें कुछ सॉल्यूबल सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं, वोलेटाइल सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं जो वाटर के साथ या अभी किसी भी सॉल्वेंट के साथ रिएक्शन करके फ्लेवर प्रेजेंट जो है, जो भी फ्लेवर्स हैं उनको प्रोड्यूस करते हैं। Next, H T S T, high temperature short time process of pasteurization involves the heating at, जो high temperature short time process है पास्चराइजेशन की, इस, इसी को जो कंटिन्यूअस पास्चराइजेशन मेथड था उसका दूसरा नाम है H T S T process. The correct option is 72 degree centigrade for 15 second. ये जो है 150 degree centigrade for 1 second, इसको बोलते हैं ultra high temperature and short time. उसके बाद है next, saffron can be used as, केसर का उपयोग किस, किस तरीके से करते हैं? Flavouring agent, colouring agent, both of the above, none of the above. तो सबको पता है केसर को as a flavour and a colour दोनों के लिए यूज़ करते हैं, तो both of the above is the correct answer. Next, benzoic acid is not much, not very much effective against, जो बेंजोइक एसिड है ये ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, किसके अगेंस्ट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है? क्योंकि बेंजोइक एसिड एक प्रिजर्वेटिव है, ये सो, सोडियम बेंजोएट का सॉल्ट होता है बेंजोइक एसिड, जिसको प्रिजर्वेशन, फूड प्रिजर्वेशन के लिए यूज़ करते हैं।
बट अगर जो फूड प्रिजर्व करने के लिए जो एसिड यूज़ किया है उसमें अगर कहीं से कोई बैक्टीरियाज आ जाते हैं जो हार्मफुल बैक्टीरियाज हैं, तो जो बेंजोइक एसिड है वो बैक्टीरिया के अगेंस्ट इफेक्टिव नहीं है। बाकी यीस्ट है, मोल्ड है, फंजाई है, सबके अगेंस्ट इफेक्टिव है, मीन्स बाकी किसी की ग्रोथ को नहीं होने देता है, फूड को प्रिजर्व करता है। बट अगर बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया के अगेंस्ट बेंजोइक एसिड जो है वो इफेक्टिव नहीं होता है। Following is an example of bacteriostatic method. Static का मतलब जो कंडीशन जैसी है उसको वहीं पे रोक देना। एक होता है बैक्टीरियोस्टैटिक, एक होता है बैक्टीरियोसाइडल। साइडल मीन्स बैक्टीरिया को किल कर देना, मार देना, और स्टैटिक मीन्स बैक्टीरिया जिस स्टेट में है उसको वहीं पे स्टॉप कर देना। तो इसमें से कौन सा मेथड है जो बैक्टीरियोस्टैटिक है, जो मीन्स बैक्टीरिया को जिस स्टेट में है वहीं पे स्टॉप कर देता है, उसको किल नहीं करता है। The options are canning, drying, sterilization, irradiation. The correct answer is drying. Drying state में जब किसी चीज़ को ड्राई करते हैं तो उसमें से मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है। जब मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है तो उसमें जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरियाज जो भी प्रेजेंट है उनकी एक्टिविटी वहीं पे स्टॉप हो जाती है, तो इसको बोलते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक। यही कैनिंग में उनको हीट करते हैं तो हीट करने पे बैक्टीरिया मर जाते हैं, तो इसको बोलते हैं बैक्टीरियोसाइडल। ये बाकी तीनों बैक्टीरियोसाइडल मेथड है। Drying is the bacteriostatic method. Next is the essential commodity act was intact in the year. जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है वो किस ईयर में आया था? The option is, correct option is 1955। 1955 में एसेंशियल कमोडिटी एक्ट आया था। इसका मेन रीज़न ये था कि जो भी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जो आवश्यक चीज़ें हैं ह्यूमन बीइंग लाइफ के लिए, बेसिक लाइफ के लिए, उनको हर एक को प्रोवाइड हो। जो भी पर्सन जो भी है, हर एक को जो एसेंशियल कमोडिटी है वो हर एक तक प्रोवाइड हो, हर एक तक पहुँचे। उसके बाद उनकी सेफ्टी और हाइजीन जो भी एसेंशियल सर्विसेज में आती हैं उनकी सेफ्टी हो, हाइजीन हो, जो उनकी हैंडलिंग प्रोसेसेस हैं वो अच्छी हो, मीन्स जिससे लोग हेल्दी रह सकें, उनमें कोई इन्फेक्शन ना हो। द, और न, ये एसेंशियल कमोडिटी एक्ट जो है इसमें जो फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर आया था वो भी एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंडर में ही आता है। Red palm oil is a source of, जो रेड पाम ऑयल है वो किस चीज़ का बेस्ट सोर्स है? Ascorbic acid, riboflavin, beta carotene, all of the above. अब ये ऑयल है तो वाटर सोल्यूबल विटामिन का सोर्स तो होगा नहीं, ऑब्वियसली सिंपल सी बात है, जो फैट सोल्यूबल चीज़ें होंगी वही इस ऑयल में होंगी। तो beta carotene means vitamin A, ये फैट सोल्यूबल है तो ये बीटा कैरोटीन का गुड सोर्स है, क्योंकि ये बाकी दोनों ये वाटर सोल्यूबल हैं, तो वाटर सोल्यूबल हैं तो ऑयल में प्रेजेंट ही होंगी ही नहीं, तो beta carotene is the correct answer.
Next, give a scientific term for cracking at the angle of the mouth. सर्दियों में देखो जो माउथ और लिप्स के जो कॉर्नर होते हैं यहाँ पे क्रैक्स, मतलब क्रैक्स आने लगते हैं, बहुत ड्राई स्किन हो जाती है, तो उसका एक साइंटिफिक टर्म क्या है? Options are glossitis, angular stomatitis, dermatitis and pellagra. The correct answer is angular stomatitis. Then glossitis क्या है? ग्लोसाइटिस मीन्स जो टंग है, जो जीभ है, जीभ में इन्फ्लेमेशन आना, स्वेलिंग आना, उसको बोलते हैं ग्लोसाइटिस। जब कभी-कभी जीभ में जलन होती है, लगता है कि जीभ में स्वेलिंग है, उसको बोलते हैं ग्लोसाइटिस। ये डर्मेटाइटिस एंड पेलेग्रा दोनों स्किन रिलेटेड डिजीज़ हैं। इसमें स्किन जो है वो रफ हो जाती है, रैशेस हो जाते हैं। स्टार्टिंग कंडीशन को बोलते हैं डर्मेटाइटिस। जब ये कंडीशन सीवियर हो जाती है, सीवियर पहुंच जाती है, तब उसको बोलते हैं पेलेग्रा। ये दोनों नियासिन की डिफिशियंसी से होते हैं। Next is megaloblastic anaemia is caused due to the deficiency of. जो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है वो किसकी डेफिशिएंसी से कॉज होती है? So correct option is folic acid. Folic acid की वजह से मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होती है। ओके, द नेक्स्ट इज, देखो एक न्यूट्रिशनल एनीमिया होती है, एक आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होती है। और जो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है ये न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी एनीमिया है, इसीलिए फॉलिक एसिड की कमी से होती है। Main functions of vitamin K in the body is, vitamin K के मेन फंक्शन बॉडी में क्या है? As a antioxidant, in the blood clotting, in vision, in synthesis of protein. The correct option is in the blood clotting. Vitamin K का मेन जो एम है, मेन फंक्शन है, वो है ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। जब जिसका किसी को अगर हीमोफीलिया है, हीमोफीलिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, हीमोफीलिया में अगर आपको किसी को भी चोट लगती है तो वहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, वो फिर ब्लीडिंग जो है स्टॉप नहीं होती है क्योंकि उसमें विटामिन के का फंक्शन इम्पेयर हो जाता है, इससे ब्लड क्लॉट नहीं करता है और इससे कभी-कभी डेथ भी कॉज हो सकती है। Human milk is a poor source of, जो ह्यूमन मिल्क है is a poor source of iron, protein, vitamin K and vitamin B twelve. Correct answer is iron. Human milk जो है वो आयरन का पुअर सोर्स होता है। Kwashiorkor and marasmus are associated with, जो क्वाशियोरकर और मैरास्मस हैं वो किससे रिलेटेड हैं? ये दोनों डिजीजेज हैं और डेफिशिएंसी डिजीजेज हैं दोनों, तो किसकी वजह से होता है ये? Insanitary conditions, total under nutrition, protein energy malnutrition, vitamin C deficiency. The correct answer is protein energy malnutrition. Protein energy malnutrition की वजह से जो है माल ये क्वाशियोरकर और मैरास्मस होते हैं। क्वाशियोरकर और मरस, मैरास्मस ये दोनों अलग-अलग टर्म हैं। अगर आपको इस पर डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बताइए। नेक्स्ट में, नेक्स्ट वीडियो में क्वाशियोरकर एंड मैरास्मस को डिस्कस करेंगे कि दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं, दोनों किसकी डेफिशिएंसी से होते हैं, दोनों में कॉमन सिम्टम्स क्या हैं, ये सब डिस्कस करेंगे।
The term of iodine I I D D means iodine deficiency disorder सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था कि आयोडीन की डेफिशिएंसी से भी कुछ डिसऑर्डर्स होते हैं? The options are Davis, Osborne and Mendel, Hetzel and Mulder. तो हेटजेल ने दिया था आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर, मुल्डर ने प्रोटीन टर्म क्वाइन किया था। Next is the vitamin necessary for the synthesis of visual purpose. जो विजुअल पर्पल्स के लिए, विजन के लिए कौन से विटामिन एसेंशियल है? एंड हाँ, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको वहाँ पे सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। Options are folic acid, vitamin A, vitamin K and biotin. The correct answer is vitamin A. Vitamin A जो है वो विज़न के लिए इम्पॉर्टेंट होती है। विटामिन ए आइज़ को हेल्दी बनाती है और उनकी विज़न को इम्प्रूव करती है। Fruits, fresh fruits and vegetables are included in the diet as. जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल होते हैं उनको डाइट में इंक्लूड करते हैं, उनका मेन फंक्शन या पर्पस क्या होता है? Body building foods, energy giving food, protective food and all the above. The correct answer is protective food. जो ये फ्रूट्स एंड वेजिटेबल हैं उनको as a protection, protective food की तरह यूज़ करते हैं क्योंकि ये विटामिन्स और मिनरल्स प्रोवाइड करते हैं, तो जो बॉडी को जो इन्फेक्शंस वगैरह होते हैं उनसे प्रिवेंट करता है, बॉडी के इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके ज़रूर जाइएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you. This is my Facebook page, आप मुझे यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। YouTube channel is WaytoJrf, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में बताइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay home, stay safe, stay healthy. Bye bye.